हेलो दोस्तों, मैं राहुल और मेरे पास है Infinix Note 10 Pro और आज के शुरू में जो इसका OTG test करेंगे और देखेंगे ये डिवाइस जो OTG के जरिए keyboard, mouse, pen drive, hard drive सभी को कनेक्ट कर पाता है कि नहीं। तो ये वीडियो जो आप स्टिल एंड तक देख लीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिया, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो का आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाने की कोशिश करता रहता हूं। और यहाँ पर जो है वीडियो पसंद आता है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दिया, नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं without wasting time. So let's go. So guys, सबसे पहले यहाँ पर जो है Pendrive को कनेक्ट करते हैं और देखते हैं डिवाइस जो है Pendrive को सपोर्ट करता है कि नहीं। Pendrive में मैंने OTG को कनेक्ट कर दिया। आप सिंपली जो है इसे करते हैं फ़ोन के साथ कनेक्ट और देखते हैं यहाँ पर जो है Pendrive का सपोर्ट है कि नहीं। तो सबसे पहले यहाँ पर जो है आपको OTG enable करना पड़ेगा। तो यहाँ पर OTG को एनेबल कर देते हैं। OTG enable हो चुका है। अब देखते हैं यहाँ पर जो है Pendrive का सपोर्ट होता है कि नहीं। लाइट तो ब्लिंक कर रहा है। नोटिफिकेशन पैनल को नीचे करते हैं तो अभी तक कोई भी नोटिफिकेशन नहीं देखने को मिल रहा है। और यहाँ यहाँ पर नोटिफिकेशन देखने को मिल गया जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और मैं यहाँ पर जाता हूँ तो यहाँ पर जो है your device is ready to use done करते हैं। डन करने के बाद यहाँ पर मैं जो है सिंपली एक्सपोज पे कर देता हूँ और यहाँ पर जो है फाइल पे जाता हूँ, ऑलवेज पे कर देते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर सारे फाइल्स आ चुके हैं Pendrive के। मैं एक वीडियो प्ले करके दिखा देता हूँ यहाँ पर वीडियो प्ले होता है कि नहीं। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं वीडियो प्ले हो रहा है। और अगर मैं यहाँ पर कट करता हूँ तो कोई बफरिंग नहीं हो रहा है। एग्जैक्ट जहाँ पर मैं कट कर रहा हूँ वहाँ से जो है स्टार्ट हो जा रहा है, कोई बफरिंग वगैरह नहीं हो रहा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। सो गाइस, अब जो है यहाँ पर Hard Drive को कनेक्ट करते हैं और देखते हैं Hard Drive सपोर्ट है कि नहीं। यहाँ पर मेरे पास Lenovo का 1 TB का Hard Drive है जो कि NTFS format का है। तो यहाँ पर मैंने OTG को कनेक्ट कर दिया। आप सिंपली जो इसे फ़ोन के साथ कर देंगे कनेक्ट और मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है। Hard Drive का जो लाइट है वो तो ब्लिंक हो रहा है यहाँ पर। अब देखते हैं यहाँ पर Hard Drive सपोर्टेड होता है कि नहीं। तो यहाँ पर जो है Hard Drive सपोर्ट नहीं है, देख पाएंगे issue with Lenovo USB drive. और यहाँ पर अगर मैं टैप टू फिक्स करता हूँ तो फॉर्मेट ले लेगा मेरा जो है Hard Drive और यहाँ पर जो है कोई भी डेटा नहीं रहेगा और सपोर्ट भी नहीं करेगा। तो ये जो है Hard Drive को सपोर्ट नहीं करता है अनफॉर्चुनेटली। बात करते हैं रिवर्स चार्जिंग की। तो ये डिवाइस जो है रिवर्स चार्जिंग को सपोर्ट करता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। सो गाइस, अब चेक करते हैं ये डिवाइस जो है keyboard mouse को सपोर्ट करता है कि नहीं। मेरे पास यहाँ पर जो है wireless keyboard mouse का कॉम्बिनेशन है। आप चाहे तो वायर कीबोर्ड वायर माउस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट कुछ कुछ वायर कीबोर्ड और वायर माउस जो है काफ़ी ज़्यादा पावर कंज्यूम करते हैं, जिस वजह से हो सकता है वो जो है आपके डिवाइस में सपोर्ट ना करे। तो इस वजह से मैं सजेशन दूंगा आप जो है wireless keyboard mouse का कॉम्बिनेशन लीजिए, जहां पर आपको कुछ इस तरीके का एक सिंगल रिसीवर देखने को मिलेगा, जिसके जरिए आप दोनों को एट ए टाइम यूज़ कर पाएगा। और अगर आप जो है वायरलेस वायर वाला लेते हैं तो यहाँ पर एट ए टाइम या तो माउस कनेक्ट करके रखना पड़ेगा या तो कीबोर्ड। तो यहाँ पर मैं आपको सजेशन दूंगा wireless keyboard mouse का कॉम्बिनेशन बाय कीजिए। तो इसे कनेक्ट कर देते हैं और देखते हैं यहाँ पर जो है कनेक्शन लेता है कि नहीं। तो नोटिफिकेशन पैनल पर एक नोटिफिकेशन आ चुका है, जिसके आप यहाँ पर देख पाएंगे यहाँ पर फिजिकल कीबोर्ड का। तो सबसे पहले यहाँ पर कीबोर्ड को चेक कर लेते हैं। यहाँ पर जो है मैं टाइप करता हूँ BGMI।
तो जी हाँ, BGMI यहाँ पर टाइप हो चुका है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और अब यहाँ पर जो है माउस को चेक करते हैं, भाई माउस काम करता है कि नहीं, तो देख पाएंगे। BGMI ISO मैंने क्लिक कर दिया गलती से, और यहाँ पर माउस काम कर रहा है, स्क्रॉल वगैरह काफ़ी अच्छे तरीके से हो रहा है। और यहाँ पर अगर मैं होम करता हूँ, रिसेंट टैब को टैप करता हूँ, क्लियर करता हूँ, तो जी हाँ, ये जो है कीबोर्ड माउस को सपोर्ट करता है। आप देखते हैं USB Hub के जरिए keyboard mouse pen drive hard drive को सपोर्ट करता है या नहीं। सो गाइज, यहाँ पर मैंने USB Hub में जो है pen drive, card reader, keyboard mouse को कनेक्ट कर दिया है और देखते हैं एट ए टाइम यहाँ पर जो है Pendrive, कार्ड रीडर और कीबोर्ड माउस को ये सपोर्ट करता है कि नहीं। हालांकि ये जो हार्ड ड्राइव को सपोर्ट नहीं करता है, इस वजह से मैं हार्ड ड्राइव जो है नहीं कनेक्ट किया। तो यहाँ पर जो है सिंपली करते हैं कनेक्ट और लाइट ब्लिंक करने लगा है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और नोटिफिकेशन पैनल पे भी नोटिफिकेशन आ चुका है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है एक आया है, दूसरा, और हाँ दोनों आ गए। यहाँ पर देखिए सोनी का भी आ गया और यहाँ पर कार्ड रीडर भी आ गया। तो सबको चेक करते हैं, सबसे पहले Pendrive को चेक करते हैं। यहाँ पर जो है तो Pendrive के सारे कंटेंट आ चुके हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पर जो है आपको फाइल मैनेजर पे ले जाकर भी दिखा देते हैं। यहाँ पर मैं फाइल मैनेजर पे आता हूँ और यहाँ पर अगर देखो कहाँ गया भाई OTG वाला सारा सेक्शन, तो शायद ऑल फाइल में होगा। जी हाँ, ऑल फाइल में यहाँ पर देखिए दो OTG आपको देखने को मिल रहा है, एक जो है वन जी बी का है और एक जो है सिक्सटीन जी बी का, यानी कि यहाँ पर कार्ड रीडर मैंने एक जी बी का लगा कर रखा है। तो यहाँ पर दोनों ही सपोर्ट कर रहा है, कार्ड रीडर का भी ये सारे कंटेंट आप देख पाएंगे। तो काफ़ी अच्छी बात है, यहाँ पर जो है ये दोनों को सपोर्ट कर रहा है। अब यहाँ पर जो है फटाफट से माउस कीबोर्ड को भी चेक कर लेते हैं। तो माउस यहाँ पर काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है, ये देख पा रहे होंगे। और मैं फिर से वही सेम टाइप करूँगा BGMI एंटर। तो यहाँ पर देखिए जो है कीबोर्ड काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है। तो ये जो है USB Hub के जरिए कीबोर्ड, माउस और दो Pendrive को जो है आराम से सपोर्ट कर लेता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। सो फ्रेंड्स, आई होप आप सभी को Infinix Note 10 Pro का OTG test video पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दिएगा, साथ साथ चैनल पर नए हैं चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दिया, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो का आपको जो नोटिफिकेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाने की कोशिश करता रहता हूँ। और वीडियो पसंद आता है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दिया, नहीं पसंद आता है डिसलाइक भी कर सकते हैं। बाकी इस फोन से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई भी क्वेरी नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, या फिर इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर लीजिए, जहाँ पर मैं काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ। इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो करने का एक फायदा होगा, डायरेक्टली आप उससे कम्युनिकेट कर पाएगा, चैट कर पाएगा, स्क्रीनशॉट वीडियो रिकॉर्ड करके भेज पाएगा, जिससे मैं आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ईजिली कर पाऊंगा। तो इंस्टाग्राम अकाउंट को डेफिनेटली फॉलो कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपके साथ अगली वीडियो में एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और यूँ हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए RJ Technicals के साथ।